एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 8 करते हैं। वक्र y equal to x minus two का होल स्क्वायर पर एक बिंदु ज्ञात कीजिए जिस पर स्पर्श रेखा बिंदुओं टू कामा जीरो और फोर कामा फोर को मिलाने वाली रेखा के समांतर है। यानी क्वेश्चन हम लोग अगर समझें तो वक्र हमारा दिया है y equal to x minus two का होल स्क्वायर, तो उस बिंदु को निकालना है जहाँ पे इस वक्र के उस बिंदु पे जो स्पर्श रेखा है वो टू कामा जीरो और फोर कामा फोर को मिलाने वाली रेखा के समांतर है। तो इसमें जो कॉन्सेप्ट होगा हम लोग जानते हैं अगर अगर किसी भी रेखाखंड पे दो बिंदु पता हो तो इसका जो है प्रवणता हम लोग निकाल लेते हैं, x one y one x two y two. तो इस रेखा की जो प्रवणता होती है हमारा y two minus y one upon x two minus x one. अगर इसको रेखाखंड हम लोग ए बी बोल दें अगर, तो ए बी रेखाखंड की प्रवणता। तो यानी वो बिंदु हमको ज्ञात करना है जिसपे और समांतर रेखाओं की प्रवणता समान होती है। अगर दो रेखाएं समांतर होती हैं तो उनकी प्रवणता समान होती है। अगर एम वन है और एम टू है तो अगर एम वन आपका समान, सॉरी ये एल वन लाइन बोल देते हैं इसको, एल टू लाइन, तो अगर आपका दिया है कि एल वन समांतर एल टू तो हम लोग कहते हैं कि एम वन बराबर एम टू होगा। दो समांतर रेखाओं की प्रवणताएं बराबर होती हैं। तो बिंदु टू कामा जीरो और फोर कामा फोर को मिलाने वाली रेखा की प्रवणता हम लोग ज्ञात कर लेते हैं, वही प्रवणता वाला बिंदु हमको चाहिए। तो इसको लिखते हैं बिंदु टू कामा जीरो और फोर कामा फोर को मिलाने वाली रेखा की प्रवणता, ये हमारे इस फार्मूले से हो जाएगा y two minus y, x one y one x two y two, y two minus y one यानी four minus zero x two minus x one upon four minus two, this equals to four upon two यानी टू। अब वक्र हमारा दिया है y equal to x minus two का होल स्क्वायर। अब इस पे हमको वो बिंदु निकालना है जिसकी प्रवणता टू है, जिस बिंदु की प्रवणता टू है वो बिंदु हमको निकालना है। तो प्रवणता d y by d x equal to ये हो जाएगा two into x minus two के whole power two minus one into differentiation of x minus two, तो this equals to two into x minus two और इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया वन। तो d y by d x equal to हमारा हो गया two into x minus two. अब वो बिंदु निकालना है जिसकी प्रवणता टू है, तो d y by d x equal to हमारा क्या है, इसके समांतर होगी तो उसकी भी प्रवणता टू ही होगी, equal to two into x minus two equal to two. तो two into x minus two बराबर टू, तो टू टू कैंसिल हो गया, x minus two equal to one, यहाँ से आ गया एक्स इक्वल टू थ्री। तो x इक्वल टू थ्री, अब वक्र में जब हम लोग x equal to three put कर देंगे तो y की वैल्यू पता चल जाएगी, में x बराबर तीन रखने पर तो y बराबर हो जाएगा थ्री माइनस टू का होल स्क्वायर यानी वन का होल स्क्वायर वन, यानी जो हमारा बिंदु हो गया x इक्वल टू थ्री है, y इक्वल टू वन, बिंदु थ्री कामा वन। यानी वक्र पे हमको वो बिंदु निकालना था जिस पे स्पर्श रेखा जो है टू कामा जीरो और फोर कामा फोर को मिलाने वाली रेखा के समांतर हो। तो दो समांतर रेखाओं की प्रवणताएं बराबर होती हैं, तो टू कामा जीरो और फोर कामा फोर को मिलाने वाली रेखा की प्रवणता y two minus y one upon x two minus x one, यानी वक्र पे हमको वो बिंदु निकालना है जिसकी प्रवणता टू है। तो प्रवणता निकालने के लिए d y by d x निकालते हैं, इसको दो के बराबर कर दिए तो d y by d x two के बराबर किए तो एक्स की वैल्यू पता चल गई, और एक्स की वैल्यू हमने वक्र में रख दिया तो वाई की वैल्यू पता चल गई, यानी थ्री कामा वन बिंदु है जिस पे स्पर्श रेखा की प्रवणता है two comma zero four comma four के समांतर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, वक्र y equal to x cube minus eleven x plus five पर उस बिंदु को ज्ञात कीजिए जिस पर स्पर्श रेखा y equal to x minus eleven है। यानी यहाँ पे पहले आपका स्पर्श रेखा का समीकरण दिया हुआ है और बिंदु निकालना है। तो y equal to x cube minus eleven x plus five, अगर हम इस पर d y by d x निकालें तो यही स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है, तो d y by d x हो गया three x square minus eleven. अब जिस पर स्पर्श रेखा y equal to x minus eleven है तो y equal to x minus eleven स्पर्श रेखा है जिसकी तुलना y equal to m x plus c जो स्टैंडर्ड समीकरण होता है से करने पर, तो ये स्पर्श रेखा जो हमारा y equal to x minus eleven है, अगर इसका comparison y equal to m x plus c से करेंगे तो m हमारा पता चल जाएगा। तो y इक्वल टू है ये x माइनस एलेवन और इसको y equal to m x plus c से कंपेरिजन करेंगे तो यहाँ से हमारा आ गया m की जगह पे क्या है, यहाँ पे x का गुणांक वन है, यहाँ पे m, तो m की वैल्यू क्या आ गई वन, यानी स्पर्श रेखा की प्रवणता कितनी है वन है।
स्पर्श रेखा की जो प्रवणता है वो हमारा है वन, और हमको वो बिंदु निकालना है कि किस बिंदु पे स्पर्श रेखा की प्रवणता वन है। तो d y by d x हमारा किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर हो जाएगा। Three x square minus eleven this equal to one, तो three x square equal to twelve, x square equal to four, तो यहाँ से हमारा आ गया x equal to plus minus two. तो x की दो वैल्यू आ गई, एक प्लस टू और x की एक वैल्यू आ गई माइनस टू। अब x की वैल्यू रखेंगे इसमें तो हमको वैल्यू पता चलेगी y की, तो y हमारा है x cube minus eleven x plus five, इसमें x बराबर टू हम लोग रखें तो y इक्वल टू टू का cube minus eleven into two plus five, तो y equal to eight minus twenty two plus five, तो यहाँ से y हमारा आ गया तेरह, ये माइनस नाइन आ गया। तो एक पॉइंट हमारा हो गया टू कामा माइनस नाइन, तो एक बिंदु हमारा हो गया टू कामा माइनस नाइन। अगला x equal to minus two है तो y equal to x cube minus eleven x plus five में x equal to minus two रखें तो माइनस टू का whole cube minus eleven into minus two plus five, तो y equal to minus eight plus twenty seven हो जाएगा ये, तो y इक्वल टू ये आ गया माइनस नाइनटीन, तो ये बिंदु हमारा हो गया minus two comma minus nineteen. तो वो बिंदु जो हमको चाहिए थे वो पता चल गया, minus sorry two comma minus nine और minus two comma minus minus two comma ये प्लस नाइनटीन होगा। नाइनटीन पे स्पर्श रेखा जो है वो y equal to x minus eleven होगा। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा है, प्रवणता माइनस वन वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र y equal to one upon x minus one को स्पर्श करती हैं। यानी जो वक्र हमारा है y equal to one upon x minus one, तो प्रवणता माइनस वन वाली रेखाओं का समीकरण ज्ञात करना है। यानी सबसे पहले हम लोग वो बिंदु ज्ञात करेंगे इस वक्र पे कौन कौन से बिंदुओं पे प्रवणता माइनस वन है। तो उसके लिए d y by d x हम लोग निकालें तो d y by d x equal to बटा में है तो x minus one into differentiation of one minus one into differentiation of x minus one upon x minus one का होल स्क्वायर। तो d y by d x जो प्रवणता हमारा होता है x minus one into one का डिफ्रेंसिएशन जीरो और माइनस ये हमारा हो जाएगा one upon x minus one का होल स्क्वायर। तो ये हमारा क्या बचेगा, ये जीरो हो गया minus one upon x minus one का होल स्क्वायर।
तो दिया है कि प्रवणता माइनस वन है, तो प्रवणता ये जो हमारा आया है ये माइनस वन के बराबर करेंगे तो इससे हमको वैल्यू पता चलेगी कि कौन कौन से बिंदुओं पे प्रवणता माइनस वन है। तो एक तो ये हो गया एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और एक हमारा दिया है कि प्रवणता माइनस वन, तो दोनों वैल्यू बराबर होनी चाहिए। तो one upon minus one upon x minus one का whole square equal to minus one, यहाँ से हमारा आ गया एक्स माइनस वन का whole square equal to one, तो x minus one equal to plus minus one, क्योंकि एक्स माइनस वन की वैल्यू प्लस वन होगी तब भी whole square. X square equal to a अगर हम लोग सॉल्व करते हैं, x square equal to a square, तो एक्स इक्वल टू हमारा क्या होता है प्लस माइनस ए। तो x minus one equal to plus one, एक बार हम लोग लेते हैं x minus one equal to plus one और एक बार हम लोग लेते हैं x minus one equal to minus one, तो एक्स इक्वल टू आ गया टू और यहाँ से एक्स इक्वल टू आ गया माइनस वन प्लस वन यानी जीरो। तो दो वैल्यू आ गई एक्स इक्वल टू टू और एक्स इक्वल टू जीरो। अब एक्स इक्वल टू टू हम लोग से वाई की वैल्यू निकालते हैं, वाई इक्वल टू क्या है हमारा one upon x minus one, x equal to two रखें तो one upon two minus one equal to one. इसमें y equal to x minus one में हम लोग एक्स इक्वल टू जीरो रखें तो वाई इक्वल टू आ गया माइनस वन। यानी जो बिंदु हमको प्राप्त हुए x equal to two y equal to one, यानी टू कामा वन और जीरो कामा माइनस वन पर प्रवणता माइनस वन है, तो पर इन दोनों बिंदुओं पर स्पर्श रेखा का समीकरण निकालना है। पर स्पर्श रेखा जिसकी प्रवणता माइनस वन है का समीकरण, यही हमको निकालना है। तो बिंदु हमारे हैं टू कामा वन, वक्र का एक बिंदु टू कामा वन पे और एक बिंदु हमारा जीरो कामा माइनस वन पे, ये हमारे बिंदु हैं। और प्रवणता यहाँ भी माइनस वन है और यहाँ भी माइनस वन है, तो स्पर्श रेखा के समीकरण निकालना है। सिंपल है, y minus y one equal to m x minus x one, ये हमारा फार्मूला होता है। तो स्पर्श रेखा का जो समीकरण होगा, यहाँ पे y minus y one, y one की जगह वन, m, m की जगह पे minus one, x minus x one, x minus two, तो ये हो गया y minus one plus x minus two equal to zero, यानी x plus y minus three equal to zero यहाँ पे लिखेंगे।
Y minus y one, y one की जगह पे माइनस वन, एम, एम हमारा वही है minus one, x minus x one यानी जीरो, तो y plus one plus x equal to zero यानी x plus y plus one equal to zero और x plus y minus three equal to zero. ये हमारा दो ये समीकरण हो गया, यही दोनों हमको चाहिए था। एक हो गया x plus y minus three equal to zero और एक हो गया x plus y plus one equal to zero. Question number eleven है, प्रवणता दो वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र y equal to one upon x minus three को स्पर्श करती है। तो वक्र हमारा दिया है y equal to one upon x minus three. अब हमको वो बिंदु निकालना है कि इस वक्र के कौन से बिंदु पर प्रवणता दो है। तो इसकी प्रवणता निकालने के लिए हम लोग डिफ्रेंशिएशन करते हैं, d y by d x equal to x minus three into differentiation of one minus one into differentiation of x minus three upon x minus three का होल स्क्वायर। तो d y by d x यहाँ से हमारा हो गया x minus three into one हमारा कांस्टेंट है, इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो और इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया one upon x minus three का होल स्क्वायर। ये हमारा बराबर हो गया minus one upon x minus three का होल स्क्वायर। अब प्रवणता दो है, हमारा प्रवणता दो दिया है तो वो बिंदु हमको निकालना है प्रवणता दो, तो minus one upon x minus three का होल स्क्वायर ये भी तो प्रवणता है, तो ये दोनों बराबर होने चाहिए, तो हमको वैल्यू पता चल जाएगी इक्वल टू टू। यहाँ से हमारा आ गया एक्स माइनस थ्री प्रवणता, तो एक्स माइनस थ्री का whole square into two equal to आ गया माइनस वन। यहाँ से आ गया कि एक्स माइनस थ्री का whole square equal to minus one by two. अब हम लोग जानते हैं कि x माइनस थ्री का होल स्क्वायर है और ये निगेटिव संख्या है, तो ये x की कोई भी वैल्यू ऐसी नहीं हो सकती जिसका स्क्वायर करने पे निगेटिव आए। तो x माइनस थ्री का होल स्क्वायर इक्वल टू, अगर या तो इसको आप अगर द्विघात में बदलेंगे तो इसका जो डिस्क्रिमिनेंट होगा b square minus four a c वो लेस देन जीरो आएगा। चलिए कर लेते हैं, इसको ओपन करें, x square plus nine minus six x plus half equal to zero, तो x square minus six x plus ये हमारा हो जाएगा उन्नीस बटा टू।
अभी अगर इसका हम लोग विविधकर देखें, discriminant b square minus four a c, तो बी हमारा क्या है? माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स का whole square minus four into a की जगह पे वन और इसकी जगह पे नाइनटीन बाई टू। इसका साइन देखें तो छत्तीस माइनस अड़तीस, ये हमारा क्या आ गया? माइनस टू, ये लेस देन जीरो है। तो जिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डी लेस देन जीरो होता है उसका रियल एक्स के लिए कोई सोल्यूशन नहीं होता। तो इसका x माइनस थ्री का whole square equal to minus one का कोई सोल्यूशन नहीं होगा, यानी इस वक्र पे कोई भी बिंदु ऐसा नहीं होगा जिस पे प्रवणता दो वाली रेखा इस पे जो है स्पर्श रेखा हो। तो अतः हम लोग लिखेंगे कि वक्र पर कोई भी कोई भी स्पर्श रेखा ऐसी नहीं है जिसकी प्रवणता दो है। ये question number eleven. Question number twelve, प्रवणता जीरो वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र y equal to one upon x square minus two x plus three को स्पर्श करती हैं। यानी वक्र का समीकरण यहाँ हमारा दिया है y equal to one upon x square minus two x plus three. तो प्रवणता अगर आपको निकालना हो तो d y by d x करते हैं, तो बटा में है तो पहले हम लोग हर को लिख लेते हैं ऐसे, इंटू डिफ्रेंसिएशन ऑफ अंश माइनस अंश को ऐसे लिख लेते हैं इंटू डिफ्रेंसिएशन ऑफ हर और अपान हर का होल स्क्वायर। ये तो हमारा d y by d x निकालने का तरीका हो गया। तो d y by d x equal to ये हमारा हो गया x square minus two x plus three और वन का डिफ्रेंसिएशन जीरो, तो ये जीरो से गुणा करके पूरे को जीरो बना देगा, ये हमारा हो जाएगा टू एक्स माइनस टू और ये अपान है x square minus two x plus three का होल स्क्वायर। तो d y by d x equal to ये हो जाएगा minus of two x minus two upon x square minus two x plus three का होल स्क्वायर। अब ये कह रहे हैं कि प्रवणता जीरो है, तो ये भी हमारी प्रवणता है, तो इसको जब जीरो के बराबर करेंगे तो हमारा x की वैल्यू निकलेगी, तो बिंदु हमको पता चल जाएगा। तो दिया है प्रवणता जीरो वाली जीरो, तो ये प्रवणता इसको जीरो के बराबर करते हैं तो minus two x plus two upon x square minus two x plus three का whole square equal to zero. तो ये हमारा जीरो हो गया, यानी minus two x plus two equal to zero. यहाँ से x इक्वल टू आ गया आपका वन। तो x इक्वल टू वन आ गया तो वक्र में x इक्वल टू वन रखेंगे तो y पता चल जाएगा। तो y equal to one upon x square minus two x plus three में x बराबर वन रखने पर, तो x बराबर वन जब रखेंगे तो y इक्वल टू वन का square minus two into one plus three, यहाँ से y इक्वल टू आ गया one four minus two y equal to one by two, तो y हमारा हो गया वन बाई टू। यानी इस पे one comma one comma one by two पर पर प्रवणता जीरो वाली स्पर्श रेखा का समीकरण निकालना है हमको। प्रवणता जीरो वाली स्पर्श रेखा का समीकरण, तो ये सिंपल सा हमको पता है कि जो बिंदु है हमारा ये one comma one by two है और प्रवणता हमारा है जीरो। तो समीकरण लिखना तो एकदम आसान है, y minus y one equal to m x minus x one. तो y minus y one equal to m यानी zero x minus x one, तो y minus one by two equal to zero यानी y minus one by two equal to zero. ये हमारा हो गया प्रवणता जीरो वाली स्पर्श रेखा का समीकरण। और कहाँ पे है ये वक्र, y equal to one upon x square minus two x plus three, यही हमको निकालना था। y minus one by two equal to zero, simple सा आ गया, या y इक्वल टू आप कहें वन बाई टू। तो क्वेश्चन आपका ट्वेल्व खत्म। थर्टीन नंबर देखते हैं हम लोग। वक्र x square upon nine plus y square upon sixteen बराबर वन पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं x अक्ष के समांतर हैं। तो x अक्ष के समांतर जो रेखा होती है उस x अक्ष के समांतर उसकी प्रवणता जीरो होती है, क्योंकि अगर कोई रेखा अगर x अक्ष के समांतर है तो x अक्ष के साथ कोण बनाएगी जीरो डिग्री, तो थीटा बराबर जीरो डिग्री होती, तो प्रवणता हमारा tan थीटा होता है ना, तो प्रवणता बराबर हो जाएगा tan जीरो डिग्री, तो बराबर tan जीरो की वैल्यू जीरो। यानी इसको आप ध्यान रखिए कि x अक्ष के समांतर समांतर स्पर्श रेखा की प्रवणता होती है आपकी जीरो।
और अगर वाई अक्ष के समांतर बात किया जाए तो अगर आपकी रेखा वाई अक्ष के समांतर हो जाएगी तो ये एक्स अक्ष के साथ बनाएगी एंगल 90 डिग्री, तो यहाँ पे जो प्रवणता होगी tan थीटा होता है तो tan 90 डिग्री, प्रवणता tan 90 डिग्री और tan 90 की वैल्यू इनफाइनाइट। यानी यहाँ पे हम कहें कि वाई अक्ष के समांतर, वाई अक्ष के समांतर जो कोई भी रेखा हो, रेखा की जो प्रवणता होगी वो होगी इनफाइनाइट। तो इस पॉइंट का हम लोग यूज करेंगे। तो वक्र हमारा दिया है x square upon nine plus y square upon sixteen equal to one. उस बिंदु को निकालना है जहाँ पे प्रवणता हमारा एक्स अक्ष के समांतर है, यानी प्रवणता जीरो है। तो इसको अगर हम लोग डिफ्रेंसिएशन करें, चलिए ऐसे लिख देते हैं कि y square upon sixteen equal to x square upon nine को उधर ले जाएं, one minus x square upon nine, तो y square equal to sixteen into one minus x square by nine. अब इसको डिफ्रेंसिएशन करें तो two y d y by d x equal to sixteen, तो हमारा कांस्टेंट वन का differentiation zero minus one by nine two x. तो यहाँ से हमारा जो d y by d x हो गया, ये सिक्सटीन से जाएगा तो थर्टी टू अपान नाइन, तो minus thirty two upon nine और ये टू वाई डिवाइड होगा तो thirty two x upon eighteen y. तो ये हमारा हो गया d y by d x equal to आपका आ गया minus sixteen x upon nine y. अब हमको वो बिंदु निकालना है जहाँ एक्स अक्ष के समांतर है, तो एक्स अक्ष के समांतर रेखा की प्रवणता हमको पता है जीरो होती है, रेखा की प्रवणता बराबर जीरो, तो यानी d y by d x की वैल्यू हम लोग जीरो के बराबर करें, यानी minus sixteen x upon nine y equal to zero. तो नाइन वाई को उधर ले जाएंगे तो minus sixteen x equal to zero, तो एक्स इक्वल टू यहाँ से आ गया जीरो। तो एक बिंदु तो हमको पता चल गया एक्स इक्वल टू जीरो। अब x equal to zero y हम लोग निकाल लेंगे, एक्स बराबर जीरो वक्र x square upon nine plus y square upon sixteen equal to one में रखने पर, तो इसमें x इक्वल टू जीरो रखेंगे तो जीरो स्क्वायर बटा नौ प्लस वाई स्क्वायर बटा सोलह बराबर वन। तो यहाँ से आ गया वाई स्क्वायर बटा सिक्सटीन बराबर वन, तो वाई स्क्वायर बराबर आपका आ गया सोलह, तो वाई की वैल्यू हो जाएगी प्लस माइनस फोर। तो यहाँ वाई की दो वैल्यू आ गई, एक वाई की वैल्यू फोर और एक वाई की वैल्यू माइनस फोर, यानी आपका बिंदु क्या हो जाएगा x equal to zero comma four या जीरो कामा माइनस फोर। यानी दो बिंदु हमको ये मिल गए जहाँ पे एक्स अक्ष के समांतर होगा। अब दूसरा पार्ट इसका है वाई अक्ष के समांतर, तो वाई अक्ष के समांतर रेखा की प्रवणता इन्फाइनाइट होती है, तो वाई अक्ष के समांतर रेखा की प्रवणता होती है इन्फाइनाइट, और प्रवणता हमारा जो d y by d x है ये हमारा आया है minus sixteen upon sixteen x upon nine y, तो minus sixteen x upon nine y equal to infinite, minus sixteen x upon nine y equal to infinite क्या होता है वन अपान जीरो। अब इसमें अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये minus sixteen x into zero equal to nine y into one, तो यहाँ से हमारा आ गया nine y equal to zero imply that y equal to zero, तो वाई जीरो तो वाई इक्वल टू जीरो वक्र x square upon nine plus y square upon sixteen equal to one में रखने पर तो हमको x की वैल्यू पता चल जाएगी। तो x square upon nine plus zero square upon sixteen equal to one, यहाँ से x square equal to nine यानी x equal to plus minus three, x की दो वैल्यू हो गई, एक प्लस थ्री और एक माइनस थ्री, तो जो पॉइंट हो गया हमारा एक थ्री कामा जीरो और एक हो गया माइनस थ्री कामा जीरो, यानी थ्री कामा जीरो और माइनस थ्री कामा जीरो दो बिंदु हमको मिल गए जहाँ पे जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है वो वाई अक्ष के समांतर है।